परदान जी टोल बंद कराया गया है, सबसे पहले दर्शक आपका नाम जाना चाहेंगे और उसके बाद ये बताएं कि ये कौन सा टोल है, किस समय से किस समय तक इसको बंद कराया है विनो दराना मेरा नाम है, सोनी पत्बलोक का परदान हूँ और हमारे को जो परशेव मैसेज था, हमारे संगंडगनी गौर्फ से बारा बज़े से तीन बज़े तक टूल चलते रहेंगे और टूल कटेंगे नहीं इसके बाद कौन से टोल को फ्री कराया जाएगा? अर्याडे में सभी टूल है यो इटेम है सभी का लेकिन राणा साब किसान जो है वो करीब रवी वार तक क्या समय दिया गया था बादचीत के दोरान का उसके बावजूद टोल को फ्री कराया जा रहा है किस तरह का मैसेज आगे से आपके पास आए? नहीं ये मैसेज ही यहा था भाई चलो हम टूल बंद करेंगे ता हमारी मतलों ये एक सरकार के ओपर दवाव है का हम सब एक हैं और कोई चोटा मोटा संगठन है जीतने भी सारे एक जंड़े के तड़ा है तरिंगे के निच्चे है नहीं ये कुरूरी नहीं है किसान जाएंगे किसान अपने घर पर रहेंगे और मोटी जी शैंती पूरुक उन से बारता करेंगे शंबू बोडर पे तैनाता नी चली उसके बाद खनौरी बोडर पे भी काफी संक्या में किसान चोटिल हुए हैं उसके बारे में क्या कहेंगे सरकार का किस तरह का रवईया है जो यह नामतमहिन का नहीं जानता यह जैज से जोटाओं है ड्राउन ड्राउन जो यासुगेस के गोड़ें द्वारा छोड़ा है ये गलत है बाकि किसान है ये किसान मेरे साब शेता है सबसे पर्थम किसानी है और किसान का सबद छोटा है पर इसकी वो बहुत बड़ी है किसान का मतलब है अंदाता अनपैदा करना और वो अरेग जीव के मुह मनेवाला देता है और वो यह चाहता है वह सब अपने घर पर सुक शैंती तर हो और यह जो अमारे भाई थोड़ा हा रोड़ जाम का या ट्रेक्टर मार्च का यह कर रहे हैं कुछ किसान कर रहे हैं इनको समझा हो दीगे हम बैठका सभी भाईयों को वह अमने शैंती प लेन किया गया पुलिस द्वारा उठा लिया गया कैसी यातना है उनको दे गई क्या वो किसान भाई आप लोगों के बीच वापस आ गई हैं नहीं वो सरकार ने बोल दिया है जो पहले भी 14 महीने बैठे दे उन पर भी जो केस लग रहे हैं उनके वापिस लिये जा रहे हैं और जो किसान उठाए हैं वो सेंती पुरुवक ही उठाए हैं और सेंती पुरुवक ही अपने घर पाएंगे उनके साथ को ऐसी यातना नहीं दी जाएगी पना दी है तो अब किस तरह का गति रोध है जब तीन किर्शी कानूनों को वापस ले लिया गया था है मैंसपी की खानून बनाने की लिखित में गारंटी भी आसवाशन दिया गया था कि यह सब हो जाएगा तो किस तरह का विरोध किसान करें नहीं लिखित रूप में तो साय दिन दिया नहीं था हां मैं उस टेम पर नहीं था मैं 10 दिसंबर से संगठन से जुड़ा हूं तो इतना मेरे को नहीं है पता की नहीं लिख के दिया है नहीं दिया लिख के दिया होता तो यह काम नहीं होता वादा किया है खाली मूं से और वो कहते हैं हमारे देश में तो वह बात है प्रान जाई पर वचन ना जाई जब एक वादा मोदी साब ने कर लिया अग तीन कानून ये वापिज लेता हूँ और MSP पे उनने कलियर नहीं बोल ला था मेरे ख्याल से अगर बोल ला है कलियर अगर MSP देंगा तो फिर उन्होंने तो ये देनी चाहिए आप क्या कहेंगी चाचा इस बारे में जिस तरह से गतिरोज उत्पन हुआ है या जिस तरह से रोका गया है अब डोल फ्रीक रा दिये गए हैं तो पब्लिक को अस्विदा हुई है कई जहां रोड बंद कर दिये गए हैं उसके बारे में थोड़ा सा हमें बताईए कि रास्ते फाव दुन ही मैचिजाम कर दिये गए हैं वा खोल दिये जाए हम पब्लिक को प्रेशान करना नहीं चाहते अरॅट किसी भी तरह से हम पब्लिक के साथ ना इंशापी होगी अरतना हम उसमें कदम पीचे अटा लेगे। परदान जी टोल को बंद रहा है किस समय से किस समय तक इस टोल को फ्री करवाया है। अशास अभी परदान जी महाकमत। कल हमारी क्रुकषेत्र में मीटिंग थी गुर्णाम सिंग चडूनी के उसमें। तोन्हों नकाल देती वैँ तीन गंटे के लिए बारा बजेते लेका 3 बजे तक तॉल फ्री रखुनें आवाजां भी ऐसे की तशी रहेगी और फ्री करवाने है। तो हमने उस काल पर फ्री करवाये हैं और कल का जो प्रोग्राम है हमारा टैक्टर मार्ट का है। तो पूरी तशील में हर तशील में टेक्टरमार्ट से कम यातरा निकाला जाएगा और पर्ष्टों की फिर कुरुक्षेत्र में मीटिंग है सबी संगठन होगी जितने भी आल-इंडिया में संगठन है सबी संगठन होगी मीटिंग उसके बाद जो पता लगेगा बता जो है किसान अंदोलन से अलग हो गए जैसे राकेस टिकेत का बैयान अभी नहीं आ रहा है तो उसके बारे में क्या गए है अगर राविवार की वारता विफल होती है तो आप लोग दिल्ली कुछ करेंगा बिलकॉल इसमें कोई सक नहीं वहां से जो पंजाब से बौर्टर जितने भी आदमी हैं पंजाब के वो तर्शेट वोड़ता है होंगे हम तरली कूछ करेंगे तो डिल्ली जाकर कौन सी जगह प्रदर्शन करना चाहते हैं कहां जाकर वहीं टिक्री बोर्टर ही आपका सिंगो बोर्टर टिक्री बोर्टर जो आप लोगों के लिए पहले से जगे निर्दारिक थी क्या उसी जगे जगे आगे के कारिकरम तैकिये जाएंगे उसी जगे तो अब एनस 334 भी मैं कहूंगा लोहारू से जो मेरट तक का हाईवे जाता है उस वक्त इस हाईवे पर मौजूद है और जिस तरह की गतिविदियां किसानों द्वारा की गई है शांती पूर्ण तरीके से टोल को फ्री करवा दिया गया है करीब 12 बजे से लेकर तो पहरबाद 3 बजे तक टोल को फ्री रखा जाएगा अब देखते हैं आगे क्या होगा जरौटी टोल पलाजा है और जीतिंदर मेरा नाम है यहां पर मैं मैंनेजर हूँ कुछ किसानों का आवान हुआ है यहां आके हम उसे बोला है कि 12 से 3 बजे तक टोल बंद रहेगा तो हमने उनको देखते हुए अपना टोल बंद कर दिया तो किसानों की तरफ से किसी तरह की करते जबरदस्ती निक अभी ही तो किसानों की तरफ से कोई जबरदस्ती नहीं हुई है और आवी सांधी दिप्रिया हमने बंद कर दिया तो भी क激 शक्ट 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 हरी अ